नमस्कार, मैं Dr. Vipin Bansal, vastu Consultant. मैं हमेशा ही आपको वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपने अनुभव की खास बातें बताता हूँ। जैसे मैंने पिछले वीडियो में आपको west facing ग्राउंड फ्लोर के बारे में बताया था कि अंडर गारमेंट्स की आप फैक्ट्री लगा रहे हैं या गारमेंट्स से रिलेटेड कोई भी फैक्ट्री लगा रहे हैं तो उसमें SETUP आपको किस प्रकार से करना चाहिए। आज मैं आपको फर्स्ट फ्लोर के बारे में जानकारी देना चाहूँगा। फर्स्ट फ्लोर पर आपको SETUP किस प्रकार से करना चाहिए, आपको अपने यहाँ पर सिलाई मशीन कहाँ पर कैसे लगानी चाहिए, स्टाफ का फेस, लेबर का फेस किस साइड होना चाहिए। आपका कंप्लीट ये एक हॉल है और हॉल के अंदर जो आने का रास्ता है वो स्टेयर से यहाँ से आने का रास्ता है। इसमें आपने अपने यहाँ पर जो मशीनों का SETUP करना है वो कैसे करना है। मशीनें आपकी हमेशा ही ईस्ट की ओर, पूर्व दिशा की ओर फेस करती हुई होनी चाहिए या उत्तर दिशा की ओर फेस करती हुई होनी चाहिए। आपके यहाँ जितनी भी मशीनें लगेगी उन पर जो लेबर काम करेगी उसका फेस ईस्ट यानी पूर्व दिशा की ओर होना चाहिए या नॉर्थ उत्तर दिशा की ओर होना चाहिए, क्योंकि उत्तर या पूर्व की ओर फेस करके जो भी लेबर काम करती है उसका काम हमेशा ही बढ़िया होता है, उसके काम में शिकायत नहीं मिलती। और जो पूरे दिन की वर्किंग होती है वो वर्किंग भी प्रॉपर तरीके से पूरी हो जाती है। आपने अपने यहाँ पर, क्योंकि जब आपकी अपनी मशीनें लगी हैं, क्योंकि आपकी फैक्ट्री west facing है, आप अपने यहाँ पर नॉर्थ फेसिंग यानी इस प्रकार से भी आप अपनी मशीनें लगा सकते हैं। जितना स्पेस आपके यहाँ है उसके हिसाब से आपकी अपनी मशीनें लग जाएंगी। आपने अपने यहाँ पर 50 मशीनें लगानी है, 100 मशीनें लगानी है या 500 मशीनें लगानी है। जैसी आपकी अपनी फैक्ट्री है, जैसा आपका अपना काम है, उसके हिसाब से आप अपनी फैक्ट्री के अंदर मशीनें लगा सकते हैं। हमेशा ध्यान रखना है जो साउथ वॉल है यहाँ पर आपने एक रैक लगाना है और जो वर्किंग यहाँ पर बैठकर लेबर करती है उनके लिए जो माल रखा जाता है वो माल आपने साउथ के रैक में रखना है। ऐसे ही आप रैक वेस्ट वॉल पर भी लगा सकते हैं और इसके अंदर भी आप माल रख सकते हैं, कपड़ा रख सकते हैं, क्योंकि कपड़ा जो कटिंग के लिए आता है वो कपड़ा रैक के अंदर रख दिया जाता है और जो जितना कपड़ा रूटीन में इस्तेमाल होता है वो हर एक लेबर को दे दिया जाता है। और जैसे ही वो कपड़ा तैयार होता है वो कपड़ा आपका नीचे चला जाता है और उसकी छटाई होती है। जो माल आपका मशीन पर तैयार होता है, जो लेबर आपकी माल तैयार करती है, उसका फेस नॉर्थ की ओर हो जाता है। यहाँ पर जो माल तैयार होता है उसकी छटाई करने के लिए जो आ, स्टाफ आपका बैठता है, जो लेबर बैठती है, वो लेबर आपकी अपनी यहाँ बैठ जाएगी। उनका फेस नॉर्थ की ओर या वेस्ट की ओर होगा। वेस्ट की ओर भी फेस करके काम करने में दिक्कत नहीं आती, लेकिन कोशिश करें कि नॉर्थ की ओर फेस हो तो सबसे अच्छा है, ईस्ट की ओर फेस हो तो भी अच्छा है। साउथ की ओर फेस करके कभी भी काम नहीं करना चाहिए। जिस फैक्ट्री के अंदर लेबर साउथ की ओर फेस करके काम करती है वहाँ पर वर्किंग प्रॉपर नहीं आती, यानी वहाँ का काम प्रॉपर तरीके से पूरा नहीं होता। पूरे दिन में जितने पीस मशीन से निकलते हैं वो पीस प्रॉपर नहीं निकलते, कहीं ना कहीं दिक्कत बनी रहती है। ये SETUP मैंने आपको बताया फर्स्ट फ्लोर के बारे में कि फर्स्ट फ्लोर पर आप इस प्रकार से मशीनें लगा सकते हैं और जो लेबर का फेस है वो नॉर्थ की ओर कर सकते हैं। ऐसा करने से वर्किंग हमेशा ही अच्छी रहेगी। जितने पीस आपकी एक लेबर पूरे दिन में बनाती है वो पीस प्रॉपर तरीके से पूरे बनेंगे और बिना मिस्टेक के बनेंगे, कोई भी पीस आपका ख़राब नहीं होगा। मैंने अपनी इस वीडियो में आपको जो जानकारी दी है आप उस जानकारी को अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। आप अपने यहाँ पर इस प्रकार से अपना SETUP कर सकते हैं। आपकी अपनी फैक्ट्री लगी हुई है और आपके यहाँ वर्किंग अच्छी नहीं है, आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, आपको कहीं से कहीं तक कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा, तो आप मेरी वीडियो को ध्यान से देखें, सुने, समझें और विचार करें। आपको लगता है कि वीडियो के माध्यम से बंसल जी ने जो एडवाइस दी है वो सही है, तो आप अपने यहाँ पर छोटे-छोटे बदलाव करके अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। आप अपनी साइट का मैप भेजकर हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं और आप हमें अपने यहाँ साइट विजिट के लिए इनवाइट भी कर सकते हैं। मैं हमेशा ही आपको वास्तुशास्त्र के साथ-साथ अपने अनुभव की जानकारी अपनी हर एक वीडियो में देता रहता हूँ। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरी इस वीडियो को आप अपने ग्रुप में शेयर जरूर करें। आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।